नमस्कार दोस्तों टुडे टोक पर एक बार पुनाय आप सभी का स्वागत है आपने देखा ही होगा थमनेल पर राजस्तान में 20,000 पदूं पर भरतियां प्रिक्सातिती जारी हो चुकी है आरसम SSB RDC परति को लेकर भी हम बात करने वाले हैं एक बात वीडियो सुरू करने से पहले बताना चाहूंगा कि अधिकास जो बच्चे हैं वो एक कावत पर खरे उतर रहे हैं कि डूंगर बलता दिख है बन पगामाली लाइक उन दिख है आप सब को पता होना चाहिए कि राजस्तान में CT आ चुका है CETी आने का मतलब क्या है वो पहले आप समझ लो थोड़ा सा यहां पर देखो CT का जो कलेंडर है वो जारी होगे प्रिक्सा कलेंडर CT जो आपका होने वाला है कौनसा लवल यहां पर देखो, मैं आपको बचादग को बचादग क्या थो होगी और सीटी का जो सेकेंड एक्जाम है जो आपका सीनियर सेकेंटरी लेवल का वार्वी लेवल का है वो है आपका 18 19 25 और 26 फरवरी को अब इन सब के ही में चिंता किसकी सता रही है कि जूनियर अकाउटेंट की सब nic ring कब आएगी एक्जाम क अब एक्जाम कर फो इन चीजों को लेकर अब मैं आपको बता दूँ आप चाहें राजिस्तान में किसी भी जूब के लिये तेयारी करो student Rapp सबसे important है 8% 8% अगर मैं बात करूं तो भई इसकी जो तयारी में इमांदारी से लग गया ना वह आगे पक्का नोक्री लग जाएगा और जिनको पहले आगे की भरतियों की चिंता हो रही है जैसे RSM SSB LDC हो गई इसके बाद में अगर मैं बात करूं तो प्लीस कॉंस्टेबल हो गई फोरेस्टर हो गई होस्टल वार्डन हो गई ठीक है जमादार सेकेंड ग्रेट की हो गई तो उस चिंता गरने से कुछ होने वाला नहीं है पहले यह जो सीटी यह ना इसको आप पास करो इसकी तयारी करो यह जरूरी है अब यहां पर यह पता चल हो यह जो अन्य भरतियां बताई गई है जिनमें लगबक कितने पद है टोटल लगबक टोटल 20,000 पद है 20,000 पदों के आसपास बरतियां आने वाली है इन 20,000 पदों की बरतियों का फाइदा कोन उठाएगा वो बच्चा उठाएगा जो सीटी का एक्जाम पास कर लेगा ज है हो तो वो हो जाएगी उसका एक्जाम भी फरवरी के बाद में हो सकता दो डाई मीने बाद में हो जाए लेकिन उससे पहले आप इसकी तैयारी करो ना सीटी की इसकी तैयारी कर लोगे तो LDC की तैयारी हो जाएगी ultimately क्योंकि subject almost similar है थोड़ा साथ बदलाव आपको देखने को मिलेगा तो अभी से आप अपनी तैयारी याना LDC की प्रिक्सा सीटी को समझ लो और इसी के अनुरूप तैयारी करो अगर सीटी का बेड़ा पार हो जाएगा तो आगे आप किसी भी बरती में जाओगे तो वहां पर आपको competition कम देखने को मिलेगा और 100% आपके हाथ में कर दो कर रहेगा कि आप किसी ना किसी ब्रती में स्लेक्ट में नहीं बनें तो फिर सीटी के एकजाम का इंतिजार करते रहना EK साल बाद में एकजाम होगा पाएगा ना तो फिर आगे एक साल तक आप अस्ताना पड़ेगा फिर एक्जाम होगा फिर बता नहीं हो सकता एक दो भरतिया आप चूक जाओ क्योंकि भरतियान तो नियत जो है आनी है वो आनी है अब पास ही नहीं हुआ है आपका CET तो आगे उसमें आप भरति में फोर्म में इसी बनना है वन्पाल बनना है पुलिस चरणेबल में सेलेक्सेन लेना है वो आगे की टेंशन है तो जादा से जादा इसी पर आपको को टेंसन अटना है CT के बारे में आगे हम भी कुछ प्लानिंग आपके लिए कर रहे हैं जो यूटूब पर आपको मिल जाएगी उसकी अपडेट बागी दोस्तों नई क्लास में मिलते हैं तब तक के लिए सभी को जैहिंद राम राम सा उम्मीद है आज की जानकारी आपको अ